नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल last exam Tricks पे, जिस पर आपको एकदम सही जानकारी हो केवल वही प्रोवाइड की जाती है। तो चैनल को आप सब्सक्राइब हो वो ज़रूर कर लें भाई। देखिए आपका रिजल्ट आ चुका है, काउंसलिंग होनी बाकी है। mcc की जो काउंसलिंग होगी वो आपकी जल्द ही स्टार्ट हो जाएगी। 15 नवंबर के बाद आपकी जो काउंसलिंग है वो स्टार्ट हो जाएगी आपकी। लेकिन इस बीच दो ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका मामला अभी भी फंसा हुआ है सुप्रीम कोर्ट में। वो ये चाहते हैं कि उनका एग्ज़ाम है वो फिर से हो, ठीक है। वो ये चाहते हैं कि उनका एग्ज़ाम फिर से हो क्योंकि उनकी जो ओ एम आर सीट है वो एक्सचेंज हो गई थी, तो वो ये चाहते हैं कि उनका एग्ज़ाम फिर से हो क्योंकि इसमें उनको मतलब भविष्य का सवाल है भाई, आप समझ सकते हो, फ्यूचर का सवाल है। तो वो मतलब उन्होंने ये जो बॉम्बे हाई कोर्ट में पिटीशन लगाई थी, बॉम्बे हाई कोर्ट से मामला सुप्रीम कोर्ट में अभी आ चुका है। क्योंकि बॉम्बे हाई कोर्ट ने जब एनटीए को बोला कि इनका एग्ज़ाम फिर से कराओ, तो एनटीए ने क्या किया कि सुप्रीम कोर्ट में ये मामला जो पिटीशन है वो लगा दी थी। तो अब इसकी सुनवाई होने वाली है। यहाँ पे आप देख सकते हो इसकी पहली जो सुनवाई हुई थी वो 28 को हो चुकी है। 28 के बाद अब इसे अगली तारीख दी गई है आज की। आज इसकी सुनवाई होगी। नगेंद्र राव जो जस्टिस रहने वाले हैं इसमें, और जो एम आर जस्टिस हैं बी आर गवाई, वो यहाँ पे जो जस्टिस अब रहने वाले हैं। तो इसकी सुनवाई आज फिर से होगी और फिर एनटीए को क्या फैसला सुनाया जाता है क्या नहीं सुनाया जाता है वो आज 11 बजे तक आपको पता चल जाएगा। ग्यारह साढ़े ग्यारह के पास आपको ये इस चीज़ का पता चल जाएगा कि भाई क्या होने वाला है, क्या इनका एग्ज़ाम है वो जो एनटीए को फिर से करवाना होगा या फिर जो सुप्रीम कोर्ट ये बोल देगा कि भी इनका रिज़ल्ट है वो जारी करो और जो भी है। क्योंकि रिज़ल्ट में तो देखिए उनको हमारा एक्सचेंज हो गई थी तो उसका रिज़ल्ट उसके पास है और उसका इसके पास है, तो ये कुछ ऐसा सिस्टम है। तो मतलब रिज़ल्ट तो वैसे ही उनका सही से नहीं आने वाला है। तो एनटीए क्या फैसला लेता है, क्या आज एग्ज़ाम फिर से होगा। एग्ज़ाम अगर फिर से होता है और काउंसलिंग अगर साथ में करवाई जाती है तो हो सकता है आपको mcc काउंसलिंग में थोड़ा डिले इसमें करना मतलब हो सकता है थोड़ा 5 या 4 दिन का। लेकिन मुझे नहीं लगता कि मतलब उन बच्चों के पक्ष में फैसला आएगा। फैसला है वो एनटीए के पक्ष में ही आने वाला है। क्योंकि आपने पिछले मतलब देखा होगा पहले पोस्टपोन्ड को लेके जो चला था सुप्रीम कोर्ट में मामला गया, फिर रीनीट को लेके भी गया, हर बार फैसला एनटीए के पक्ष में ही आया है और अब की बार अब की बार भी कुछ ऐसा ही होने वाला है। आज जब सुनवाई होगी तो एनटी एनटीए के पक्ष में ही फैसला आएगा। वैसे जैसे ही फैसला आएगा तुरंत आपको बता भी दिया जाएगा। आगे बढ़ने से पहले एक ज़रूरी अपडेट है वो Unacademy की तरफ से मैं आपको देना चाहूँगा। स्पेशल प्राइस वीक है ये, और इसमें आप अगर NEET UG का जो Iconic या प्लस subscription लेते हैं 2022 की तैयारी करें तो आपके लिए बहुत ही अच्छा अवसर यहाँ पे है।
यहाँ पे आप देख सकते हो आपको 10 से 17 नवंबर तक बहुत बड़ा ऑफर यहाँ पे चल रहा है। 10% तो मतलब जो अगर आप हमारा कोड यूज़ करते हो तो मिलेगा, और 10% मिलेगा आपको स्पेशल प्राइस जो वीक चल रहा है इसमें, मतलब टोटल 20% आपको यहाँ पे ऑफ है वो मिल रहा है अभी। तो इसका फ़ायदा उठाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, अभी जाके एग्ज़ाम 15 कोड यूज़ करके ये subscription ले लीजिए। और ये जो टॉपर्स हैं Unacademy के 1000 प्लस ऐसे बंदे जिन्होंने Unacademy पे रह के नीट क्रैक किया है, और ये टॉपर्स अच्छी रैंक के साथ ही यहाँ पे आप देख सकते हो। Crack Unacademy Revive for NEET UG 2022, ये जो 14 नवंबर से टेस्ट स्टार्ट होने वाला है, 2 बजे से ये होगा, और एग्जाम 15 कोड यूज़ करके इसमें आपको इनरोल करना है। स्कॉलरशिप पे जो इसमें मिलने वाली है स्कॉलरशिप स्लैब आपको मैं दिखा देता हूँ। देखिए 1 से 100 तक रैंक आती है 100% स्कॉलरशिप आपको दी जाएगी। 101 से 200 तक आती है तो 50% दी जाएगी। 201 से 1200 तक आती है तो 15% स्कॉलरशिप आपको दी जाएगी। रैंक 1 से 3 तक आती है तो आईपैड आपको दिया जाएगा। रैंक 4 से 10 तक आती है तो अमेजन वाउचर दिया जाएगा। तो इसका फ़ायदा उठाइए और लिंक डिस्क्रिप्शन में एग्जाम 15 कोड यूज़ करके आपको ये टेस्ट है वो ज़रूर देना है। और जो टॉप आने वाले हैं सो उनको मेंटरशिप दी जाएगी टॉप एजुकेटर के द्वारा। और प्रैक्टिस फॉर NEET UG, इसमें आपकी देखो प्रैक्टिस का पता चलेगा किस हिसाब से आपकी तैयारी है, रैंक आपकी अच्छी रैंक आती है या नहीं आती है, स्कॉलरशिप जीतने का मौका, बहुत अच्छा फ़ायदा इस चीज़ का है। सुपर अचीवर्स बेंच 3.0 है, ये 10 से स्टार्ट हो चुका है। और NEET dream team 2.0 है, ये भी 2022 के लिए 10 नवंबर से स्टार्ट हो चुका है, तो आप subscription है इनका भी ले लो। और NEET UG Combat यहाँ पे आप देख सकते हो हर संडे ये टेस्ट होता है, अभी आज शुक्रवार है और संडे को ये टेस्ट होने वाला है 11 बजे। इसमें भी आपकी अच्छी रैंक आती है तो आपको सब जो subscription है वो फ्री दिया जाएगा, 1 से 3 तक आती है तो, और बाकी 150 तक आती है तो 25, 50 और 75 के हिसाब से आपको स्कॉलरशिप दी जाएगी। एग्जाम 15 कोड यूज़ करके इसमें इनरोल करना है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो देखिए आज जैसे ही सुनवाई होगी तुरंत आपको बता दिया जाएगा। वैसे फैसला एनटीए के पक्ष में ही आने वाला है, क्या निकल के आता है क्या नहीं निकल के आता, क्या फिर mcc काउंसलिंग में थोड़ी देरी हो सकती है अगर बच्चों के पक्ष में फैसला आया है तो, तो वो तो देखो आज 11:30 बजे पता आपको चल जाएगा। अच्छा, इसके अलावा जो state Counselling है वो लगभग स्टार्ट होनी मतलब शुरू स्टार्ट हो चुकी है, तो उसमें भी आप जो लिंक है वो अपने चेक करते रहना।